आज तो इस अवसर पर स्वर्गीय शैवाल गुप्ता जी की धर्मपत्नी डॉक्टर उर्वशी गुप्ता जी हैं। स्वर्गीय शैवाल गुप्ता जी की बेटी डॉक्टर अस्मिता गुप्ता जी की है, उपस्थित हैं। शैवाल गुप्ता जी के दामाद सौरभ चक्रवर्ती जी हैं और इस पूरे कार्यक्रम का आयोजन आद्री के जो डायरेक्टर हैं प्रभात घोष जी हैं। बहुत लोगों ने अपनी बातें रखी हैं और बहुत लोगों की बात को सुनने का मौका मिला। हम लोगों के साथ जब से शैवाल गुप्ता जी से रिश्ता है, उससे काफ़ी पहले से अनेक लोगों का रिश्ता रहा है जिन्होंने आज अपनी बात कही है और सचमुच आज देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा है। और अभी बहुत दिनों के बाद हम फिर आज प्रोफेसर अमर्त्य सेन को सुन रहे थे। प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने Bihar के लिए जो भी काम किया ये बहुत लोगों को मालूम है। जो नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई उसमें भी उनका कितना बड़ा सहयोग था और उसके चांसलर भी वो रहे। और इसके बाद जो हम लोगों ने Bihar म्यूजियम की स्थापना की है, ये अंतर्राष्ट्रीय म्यूजियम बना है, उसमें उनके बहुत ज़्यादा सुझाव मिले। और इस प्रकार से अनेक चीज़ों में उनका हमेशा से सहयोग मिलता रहा है। और जो पीडीएस है, जन वितरण प्रणाली है, उसके बारे में जब केंद्र से बात चल रही थी तो उन्होंने उस समय भी मुझसे बातचीत की थी और उनसे बातचीत हुई थी। उसी के आधार पर जो ग्रामीण क्षेत्रों में पचासी प्रतिशत आबादी को लाभान्वित किया गया और शहरी क्षेत्रों में लगभग तिहत्तर परसेंट को, इसमें भी इनकी बहुत बड़ी भूमिका थी। तो आज मुझे देखकर बहुत अच्छा लग रहा था और जिस तरह से वो शैवाल जी के बारे में भी इतनी बात जानते थे और इतना उनका अच्छा रिश्ता था, मुझे बहुत अच्छा लगा। और अनेक लोगों ने जो बातें कही है आज, और हम लोग तो जितना शैवाल गुप्ता जी को जानते थे और जो कुछ भी हम लोगों ने देखा है जब से उनसे हम लोगों का परिचय हुआ है और जो भी उन्होंने काम किया है, हम लोग तो उनको एक मानते थे कि अर्थशास्त्री हैं, समाजशास्त्री हैं और किस तरह से उन्होंने आद्री की स्थापना की और ये काम शुरू हुआ। और अभी जो आद्री के डायरेक्टर उन्होंने भी बताया इक्यानवे से ही ये काम शुरू हुआ और इसके बाद कई प्रकार का उन्होंने काम करना शुरू किया। जब हम लोगों से उनकी बातचीत हुई, उनसे अनेक विषयों पर चर्चा हुई और उसके बाद जो हम लोगों ने अनेक चीज़ों में उन्हें भी शामिल किया, उनके विचारों का लाभ उठाया और उनको उनकी राय भी बहुत चीज़ों पर ली है। वैसे वो तो अनेक विषयों के जानकार थे और वैचारिक रूप से वो एक कम्युनिस्ट थे, लेकिन फिर भी उनका रिश्ता ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिन पार्टी के नेताओं के साथ नहीं था। वो सब के साथ एक अलग तरह से संबंध रखते थे और Bihar के विकास को लेकर के, Bihar के लिए क्या किया जाना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में उनकी अपनी एक राय रहती थी। तो हम लोगों ने तो काफ़ी कुछ किया और उनका जब देख रहे थे कि इनका जो अप्रोच है, इनका जो इनकी जो जानकारी है, इसको देखते हुए हम लोगों ने यहाँ भी आप सब जानते ही हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर सब काम कराना शुरू किया था। जो आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2008 से ये इसका बनना शुरू हुआ Bihar में और उनकी मदद से ही ये तैयार हुआ। और चूंकि आदरी में काम देखते थे तो सिर्फ आदरी से ये काम नहीं चल सकता था, उन्हीं के साथ परामर्श के साथ हम लोगों ने centre for economic policy and public finance गठित किया और उसी में आर्थिक नीति और, और लोक वित्त केंद्र इसको कहेंगे। और ये हर साल आर्थिक सर्वेक्षण तो तैयार किया ही जाता है, लेकिन लोक वित्त की नीतियों के बारे में, अन्य सभी चीज़ों के बारे में कि क्या किस प्रकार से होना चाहिए, इसके बारे में उनकी राय मिलती थी। तो एक बहुत उनकी भूमिका रही हम लोगों के साथ। और आप जानते हैं कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले, इसको लेकर के हम लोगों ने काफ़ी अभियान चलाया। तो विशेष राज्य के दर्जा पर भी उन्होंने बहुत सारी बातें कही और उस पर अपनी बातें तो कही ही। और उसके बाद जो उस समय जो यूपीए की सरकार थी, तो जहाँ तक मुझे स्मरण 2013 में कमेटी बनी और उसमें जो कमेटी बनी रघुराम राजन कमेटी बनी और उसमें उन लोगों ने कहा तो Bihar की तरफ से और हम लोगों ने अपनी तरफ से उसमें शैवाल गुप्ता जी को ही शामिल किया एक सदस्य के रूप में, तो उनकी रिपोर्ट आई। तो हम लोगों का तो एक उनके साथ इस प्रकार का रिश्ता रहा, लेकिन उनको हम देखते थे कि कितने प्रकार के कामों में और उनके आदरी में कितनी बार जाने का मौका मिला है, उनके घर पर कितनी बार जाने का मौका मिला है, उनके साथ कितनी बार बातचीत हुई है, ये सब तो विभिन्न विषयों पर उनसे चर्चा हम लोगों की होती ही रहती थी। लेकिन हम उनको देखते थे, वो किसी भी चीज़ विषय पर हमेशा उनका लेख छपता था, प्रेस और प्रिंट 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 और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो कुछ भी हो, सबके साथ उनकी जो बातचीत होती थी और वो अपना लेख लिखते थे, अपना वक्तव्य उनका आता था। तो इन सब चीज़ों पर कौन सा ऐसा इशू है, कोई भी विषय आता था, हर विषय पर उनसे यहाँ के जो भी मीडिया के लोग हों या देश के मीडिया के लोग हों, उनसे बातचीत करते थे। कोई भी आदमी अगर Bihar के बारे में कुछ बातचीत करने आता था या Bihar के बारे में कोई जानकारी लेने आता था, तो निश्चित रूप से हम देखते थे कि वो जरूर शैवाल गुप्ता जी से भी बातचीत करता था, हर बिंदु पर, हर इशू पर।
उन्होंने किस विषय में अपना इसके लिए अनुसंधान नहीं किया, इस पर अपना वक्तव्य नहीं दिया, जो कुछ भी था सब तरह से वो काम करते रहे। और जो हम लोगों ने बनाया centre for economic policy and public finance, उस पर हमेशा बातचीत करते थे कि कैसे इसको और बेहतर करने के लिए किस तरह से और लोगों को इसमें बहाल करना चाहिए। सारी चीज़ों पर एक एक चीज़ पर बात करते रहते थे। और किस तरह से आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट जिसकी चर्चा और अन्य लोगों ने भी चर्चा की, और अभी भी एक व्यक्ति चर्चा कर रहे थे कि भाई यहाँ का जो आर्थिक सर्वेक्षण का रिपोर्ट आता है वो बहुत अच्छा होता है और सबसे बेहतर होता है। तो ये तो एक अलग विषय है, इसमें तो एक्सपर्ट लोग देखेंगे, लेकिन Bihar की जो आर्थिक स्थिति है उसके बारे में तो ये करते ही थे। लेकिन हमने इनको देखा है हमेशा कि हर चीज़ पर, और हमने जब देखा एक बार कि इनका जो आदरी था, इसने भी एक रिपोर्ट जो हम लोगों ने शराबबंदी लागू किया 2016 में, तो जो महिलाओं की मांग पर यह सब कुछ किया गया और इसके लिए किस तरह से गंभीरता से किया गया, तो इन्होंने एक सर्वेक्षण करवाया और वो रिपोर्ट आई थी। 2016 में सर्वेक्षण कराया, उसके अंत तक रिपोर्ट आई कि आखिर जो शराबबंदी Bihar में लागू हुआ इसका क्या-क्या फायदा है और किस तरह से बात कही, एक एक बात कही और कहा कि देखिए लोगों के बीच में शराबबंदी लागू होने से अब दूध की खपत बढ़ गई, शराब नहीं पीते हैं अब दूध पीते हैं। ये कितनी एक अच्छी बात इन लोगों ने अपने रिपोर्ट के माध्यम से दी थी। तो कई प्रकार से हम देखते रहे, हर तरह से देखते रहे। अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन करवाया और उस समय उस समय के तत्कालीन राष्ट्रपति जो अब इस दुनिया में नहीं है, स्वर्गीय प्रणब बाबू भी आए थे। हम लोग भी इनके हर कार्यक्रम में चले जाते थे, हर तरह से देखते थे कि किस तरह से ये एक एक चीज़ को ऑर्गेनाइज करते रहे हैं। ये हर प्रकार से क्या होना चाहिए, Bihar झारखंड दोनों को मिला करके ये काम करते रहें, आगे का क्या विजन होना चाहिए, तो इस सब चीज़ों पर वो करते रहते थे। और इसके अलावे कितने चीज़ों पर एक एक काम इन्होंने किया है, हर तरह से कितने सम्मेलनों का आयोजन इन्होंने किया है, ये हर किसी को मालूम है। तो हम लोग तो इनके साथ जब भी किसी कार्यक्रम में बुलाते थे, इन्होंने तो मार्क्स के जीवन पर भी आयोजन कराया था। तो हर तरह से हम देखते थे कि एक एक चीज़ में इनकी दिलचस्पी थी और इनकी तबीयत पिछले कुछ वर्षों से खराब थी। तो एक बार जब इनकी तबीयत खराब थी, यही पारस में ही जहाँ इनका निधन हुआ, इसमें ये दिल्ली में इलाज कराते थे, उसका जब आकर के Bihar में उनको पारस पर पूरा भरोसा हो गया। तो आज पारस के जो मालिक हैं उनसे लेकर के और जो हमारे ये पुराने हई साहब डॉक्टर हैं, बड़े प्रख्यात डॉक्टर हैं, इन सब लोगों ने अपनी बात यहाँ पर रखी। तो एक बार जब ये पारस में थे आज से दो साल पहले, हम इनको देखने गए थे। अब इनकी तबीयत जो खराब रहती थी, इसके बाद भी वो निश्चित रूप से बात करने लगते थे। कभी-कभी तो हाथ जोड़ करके हम लोग कहते थे कि भाई अपना ये मुंह पर जो लगा हुआ है इसको मत हटाइए, आप अपना देखिए। एक एक चीज करते थे और हर चीज में व्यस्तता रहती थी।
किसी भी काम को नहीं छोड़ते थे। तो ये सब बातें तो उनकी थी और सब लोगों के साथ उनका विभिन्न तरह के लोग थे, सबके साथ उनका अच्छा संबंध, अपनी बात रखते थे, किसी के साथ इनका व्यवहार खराब नहीं होता था। अपनी बात को भी स्पष्टता के साथ रखते थे, लोगों से बातचीत भी करते थे और जो भी Bihar के विकास के लिए क्या होना चाहिए इन सब चीज़ों के बारे में या जो कुछ भी हो रहा उस पर भी अपना एक ओपिनियन हर तरह से लोगों को जागरूक करने के लिए भी प्रयास करते रहते थे। ये बहुत बात। आ, इनकी इनकी तबीयत पिछले कुछ सालों से तैयार हो गई थी, खराब हो गई थी, तो हम लोगों को तो चिंता होती थी, लेकिन हम देखते थे कि उसके चलते ये चिंतित नहीं रहते थे, काम करते रहते थे। और जब भी उनसे मिलने का मौका मिलता था तो हम देखते थे कि भाई ये आदमी को कितना कॉन्फिडेंस है अपने मन में, और हर प्रकार से ये काम करते रहे, अभी भी करते रहे। अब इस बार तो कुछ समय से वो तबीयत उनकी खराब थी, हम लोगों को तो मालूम नहीं हुआ था। अब ये जो पूरा का पूरा ये कोविड का दौर चल रहा है, कोविड नाइन्टीन का, इसमें तो फिर लोगों के साथ उस प्रकार से मिलना जुलना भी नहीं है। लेकिन इस बार जो पता चला अंतिम दिन हम लोगों को मालूम हुआ, और जो उनकी पुत्री से भी बातचीत होती रही, जो हमारे डॉक्टर हई साहब हैं वहाँ के, उनसे भी बातचीत की, सब तरह से बात हुई। लेकिन हम लोगों को जब से मालूम हुआ तब से तो उसी पर देखते ही रहे और कितना दुखद हुआ, हमको तो लगा कि जरूर ठीक हों, यही प्रार्थना कर रहे थे। लेकिन उसी दिन कुछ ही घंटे के अंदर सात बजे के बाद ही उनके निधन की जानकारी मिल गई। इतना दुख हुआ, अब वो नहीं रहे, ये तो एक दुखद बात है। और जितना उन्होंने काम किया, आप सब लोग देश और विदेश से कितने लोग इसमें शामिल हैं, कितनी बड़ी बात है कि जो कुछ भी करते थे, जो भी उनका संपर्क था, संबंध था, ये सब कुछ हुआ। हम तो अब यही आग्रह करेंगे और जो कुछ भी हम आज सुन रहे थे, भाई आदरी में तो इतनी क्षमता है, ये निश्चित रूप से उन्होंने आदरी की स्थापना की। आप सब लोग एशियन डेवलपमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट को खूब अच्छे ढंग से आगे भी जरूर चलाते रहिएगा और जिस तरह से लोगों का उनसे संपर्क था, आप उन सब लोगों के साथ संपर्क रखते हुए और भी जनहित में जो कुछ भी काम होना चाहिए उसके लिए जरूर परामर्श देते रहेंगे। और जिस तरह से आज आदरी की तरफ से ये सारा कार्यक्रम जो किया जा रहा है, घोष जी, जिस तरह प्रभात घोष जी, उनसे भी कई बार बातचीत करने का मौका मिला है, तो प्रभात घोष जी भी जितना अच्छे ढंग से चला रहे हैं। लेकिन एक ही बात हम प्रभात घोष जी को कह देंगे कि अभी उन्होंने कहा कि मैंने कहा कि हम बीच में ही बोल देंगे और हमको लास्ट में बोलना था, ऐसी बात नहीं है। ये स्वर्गीय शैबाल जी की लड़की ने ही हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को फोन किया कि वो चाहे तो पहले, हमने कहा जैसा वो चाहे, तो आपने पहले ही हमको कहने का मौका दिया, तो हम इसके लिए धन्यवाद देते हैं। लेकिन कोई मेरी इच्छा नहीं थी कि हम ही बीच में बोल दें, लेकिन यह आपने हमको बोलने का अवसर दिया, हमने अपनी बात कही है। हम लोग तो हमेशा उनको न सिर्फ याद करते रहेंगे, बल्कि जिस तरह से आज आपने इतना बढ़िया आयोजन और सब लोगों ने अपनी बात कही है, हम तो चाहेंगे कि उनके बारे में कि भाई जो भी वो लिखते रहे उसको भी पब्लिश करना चाहिए। और आज जितने लोग उनके बारे में जितनी अच्छी अच्छी बातें कह रहे हैं, सब जगह के लोग, इन सब लोगों को हम तो यही आग्रह करेंगे आदरी को कि एक प्रिंट जरूर कर लीजिए एक साथ, ताकि नई पीढ़ी को मालूम हो। और देखिए आज के नई पीढ़ी को सब चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए। आज जितने लोग बोल रहे हैं सबका पूरा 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 का पूरा अनुभव है। हमारा यही आग्रह होगा कि नई पीढ़ी के लोगों को एक एक चीज़ की जानकारी हो, आज बहुत जरूरी है। इन दिनों जो एक दौर चला है, एक तरफ तो बहुत अच्छा काम होता है और एक तरफ काम बुरा होता है। तो एक जो चल रहा है दौर, ऐसी स्थिति में नई पीढ़ी के बीच में इन बातों को जरूर बताना चाहिए। और सोशल मीडिया के दौर में जो एंटी सोशल एक्टिविटीज हो रही है, सोशल मीडिया का एक पॉजिटिव काम भी है और एक निगेटिव काम भी होता रहता है उसके माध्यम से। तो ये सब चीज़ तो जानते हैं कि सब कुछ चलता रहता है। ऐसी स्थिति में हम यही आग्रह करेंगे और हम लोगों का जो भी सहयोग अपेक्षित होगा हम लोगों का सहयोग मिलेगा, क्योंकि उनके विचारों को नई पीढ़ी के लोगों तक पहुंचाने के लिए जरूर इन सब चीज़ों को एक साथ प्रसारित कर, करिए और लोगों को जब पता चलेगा, और इतने लोग, इतने बड़े-बड़े लोग, इतने विशेषज्ञ लोग हम सब लोगों का देख रहे हैं। मुचकुंद दुबे जी इसको भी अभी हमने सुना, उनको, उनसे भी बातचीत करने का कितनी बार मौका मिला है। आज हम उनकी बात भी सुन रहे थे। क्या एक एक लोगों ने, जिनको हम जान रहे हैं उनकी हम चर्चा कर रहे हैं, और अनेक लोगों को जिनके साथ हम लोगों की कोई बातचीत नहीं हुई है, लेकिन उन लोगों ने जितनी बातें कही है, इन सब चीज़ों को देखते हुए नई पीढ़ी के लिए कितना अच्छा काम किसी व्यक्ति ने किया है। शैबाल जी ने इतना अच्छा काम किया, शैबाल गुप्ता जी ने, तो ये सब लोगों तक खबर पहुंचे, इसके लिए जरूर प्रयास करना चाहिए। और उन्होंने जो काम शुरू किया है इस काम को आगे रखना चाहिए। और हम लोगों का जब तक हैं, जीवित हैं, तब तक हमारी तरफ से जो भी सहयोग संभव है वह सहयोग हम लोग करते रहेंगे। और ऐसे व्यक्तियों को, इनका जन्म Bihar में हुआ, बेगूसराय में हुआ, और जो इनका पुराना रिश्ता हम सब लोग जानते हैं, तो ऐसे लोगों को Bihar में के व्यक्ति को इतना ज़्यादा दुनिया भर के लोगों से अनुभव, संपर्क और लोगों का उनके बारे में एक ओपिनियन, तो ये कितनी बड़ी बात है। तो Bihar के तो बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति यहाँ जन्मे, जिन्होंने अपना सब तरह से अपने विचारों को रखा, अपने ढंग से अनेक काम किया। इसके लिए हम सब उनके प्रति तो अपना आदर प्रकट करते हैं और निश्चित रूप से आदरी को इस काम को आगे जारी रखना चाहिए। और हम लोग तो ये भी चाहेंगे कि हम लोग का सेंटर फॉर इकोनॉमिक पॉलिसी और पब्लिक फाइनेंस है, ये काम जारी रहना चाहिए। और अभी जो हम लोगों के सरकारी जो अधिकारी हैं उन लोगों ने भी अपनी बात कही थी, इन बातों को तो बता दिया। तो हम लोगों का तो पूरा सहयोग और सब लोगों का पूरा सहयोग इनके बारे में मिलेगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सब लोगों को इस बात के लिए मैं अभिनंदन करता हूं कि सब लोग उनके बारे में अपनी बात जो कह रहे हैं इसके लिए और उनके प्रति तो हम पूरे तौर पर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और अपनी बात समाप्त करते हैं।
पटना का सबसे stylish Essence unisex salon grand apartment Fraser road Dak Bangla road Patna.